नमस्कार दोस्तों मेरे नाब आसीश वेलकम टू यूट्यूब चैनल घंगर स्टेडिज में दोस्तों आज का हमारे टोपिक है नेशनल पॉलिटिकल पार्टीज इन इंडिया भारत में राष्ट्रिय राणिदेतिक ब्रल उनके बारे में जहां बात करेंगे जितने भी आप इलेक्शनों में पॉलिटिकल पार्टियां दिखती है आज हम उनके बारे में बात करेंगे जो नेशनल लेवल पर काम करती है तो चलो दोस्तों आज की वीडियो में सुरू करते हैं सुरू करने से पहले आप इस वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को सब्सक्राइब करता है और यहां पार्टी आंजर परदेश मनी पूरावर वेस्ट में है तो इसका फाउंडेशन इयर 1998 फाउंडर ममता बेनर जी पार्टी प्रेजेंट ममता बनर जी पॉल्टिकल पॉजिशन किसी भी पार्टी की आइडिलोजी को बताता है जो हम आपको लिचिल लाइन क फराज था और एक तर्फ उनके विरोध्य भी थे जो चेंज चाहते हैं जो एक डेमोक्रिसी चाहते हैं तो उनकी पार्लेमेंट में उस तर्म सिटिंग प्लान यहां हुआ करता था एक साइड ग्रीब लोग मेठा करते हैं एक सेड अमीर लोग जो ग्रीब लोग थे जो चे दोस्तों इस अधार पर पार्टिव के ट्रोजियों को बांटा गया है मतलब कोल्टिकल प्रजिशन एइटीशी की है सेंटर लेफ्ट मोडिरेट से थोड़ा लेफ्ट यह करते हैं उसके बात करते हैं भारतिया जनता पार्टी बीजेपी हर कोई इसका नाम जानता है भारत जनसंग से थे क्योंकि भारतिय जनता पार्टी का पहले नाम भारतिय जनसंग था और अटल भिहरी वाजपई लाल कृष्ण डवानी और करेंटे में पार्टी प्रेजेंट है जलत्रकार नड़ा और पोलिटिकल प्रजिशन राइट विंग हमने आपको बता जिया राइट जनसंग जो की वर्तमान में भाजपा है उसकी स्ताफना हुई थी उसका चुनाब चिन उसमें बिपक हुआ घरता था एंडिये एक अलाइंस है पार्टियों का तो एंडिये का फुल फॉर्म है नेशनल देमोक्रेटिव अलाइंस 1998 में स्रीवाजपाई की टेम इसका यूज़ हुआ था वाजपाई जी ने इलक्सें से पहले एक गटबंदिन किया था उसको एंडिये नाम दिया गया था दोस्तों उसके बाद आप बात करते हैं INC इंडियन नेशनल कॉंग्रेस वन ओफ दा ओडेस्ट पार्टी 1885 मिसका फाउंडिशन येर है तो इसका चुनाव चीन हाथ है इसके फाउंडर आप देख सकते हैं एलन ओक्टेविन ह्यूम दादा भाई नारो जी निरा सावाचा मोमेश चंदर बनर जी इसके फाउंडर थे पार्टी प्रेजेंट आप करेंट में देख सकते हैं सोजिया गांदी जी है और पॉल्टिकल पुजिशन सेंटर तू सेंटर लेफ्ट पतला मोडिरेट से थोड़ा सा लेफ्ट की साइड 885 में पार्टी गठन हुआ उसके बाद कई लीडर आये पार्टी संभाली कई गए तो हम आपको नहरू जी के बारे में थोड़ा पताएंगे गहरू की टैम पार्टी का चुनाव चिन दो बैलों की जोड़ी हुआ करती थी जिससे आम लोगों को मुख्या रूख से किसान लों के साथ बहतर तालमेल के साफित किया गया था और 1909 में पार्टी विवाजन के बाद चुनाव अयोग ने इस चिन को जबत कर लिया था उन इंद्रा गांधी ने हाथ को चुनाव सिम बनाया इनकी एडिलोजी के बारे में हमने आपको बिता दिया सेंटर तू सेंटर लेफ्ट बंविह आसा रखते हैं कि मोडन वेस्टन कल्चर को यह अपनावा चाहते हैं चैकुलर डेमोक्रेटिव सेंटर पार्टी भी बोलते है और इंडियनेस्टन फांगरिस्टो यूप्य भी बोला जाता है आपने सूरह होगा लिए उसमें यूप्य गवर्मेट भी ने जब बोला जाता है क्योंकि इन्होंने भी कही पार्टियों साक गटबंदन किया हुआ था यह गवा है यूप्य क्या खुल पॉम है उनाइटि पांडेशन एस 1984 फांडर्स कांसी राम आप वोटू में देख सकते हैं कांसी राम जी को और पर्टी प्रेजिस टेंडिश टेंप करण्ट में माया बती जी है और पोलिटिकल पॉजिशन सेंटर लेफ्ट तो मतले सेंटर सेंटर लेफ्ट बोलेट जोड़ा लेफ्ट बोड दोस्तों उसके बाद हम बात करते हैं नेशनल कॉंगरिस पार्टी एंसीपी कॉंगरिस से टूटके यह बाती बनी थी इसका चुनाब चीन आप देख सकते हैं धड़ी है फाउंडेशन यह नाइटी नाइटी नाइन फाउंडर्स संग्मा तारिक अनुवर और उसके ग्रि इसके बात करते हैं उसके बाद दोस्तों हम बात करते हैं इसके बाद बात करेंगे पहले हम आपको CPI के बार में CPI फाउंडेशन येर 1925 फाउंडर्स अम्भानी मुखरजी शारू मजबुदार इवियलेंट प्रेंट आप इसके देख सकते हैं इनके ना और कंट में पार्टी प्रेजिएंट है दीर आजा और पोलिटिकल पोजिशन की है लेस्ट भी तर लेस्ट राइट जो वर्ड इस चुनाबी चीन आपके निकार देख सकते हैं बाली फाउंडी चीन है और 1905 से इसका ये चुनाबी चीन है इस चुनाबी चीन की पिछे अगतार नहीं है कि यह पार्टी भूमी सुधार को ब्लावा देती है और किसानों की स्थितिती में परिवरतन लाना चाथती है और सब्सक्राइब बात करते हैं Communist Party of India Marks CPIM जो इससे टूटकी ही बनी थी मतलब बनी है चुनाबी चीन आप देख सकते हैं हस्या हथोड़ा है और यह यह दर साथता है कि CPIM किसानों ये मज़दूरों की पार्टी है जो खेतों में काम करती है और साधान जीवन जिती है फाउंडेशन यह आप इसकर देख सकते हैं 1964 Founders EMS नामूद दिरापाद जोती बसूव पार्टी प्रेजिएट हैसके सितर आप यह चो हुरे है तो पॉलिडिकल प्रेजिशन इसके आप देख सकते हैं Left to far left मतलब यह पार्टी पूरे भारत में पुझी वांदी और वैस्व पुरा हमें stronghold है और ideology सेम इसकी CPI की तरह है थोड़ीशी इसकी अलग है स्प्रेकुले टेमक्रीशी दोस्तों इसके बाद हम बात करते हैं नेशनल ट्यूपल पार्टी एन पीपी एक नई पार्टी है पेहने साथ हो करते थे अब आठ होई है और इसका Foundation Year 2013 और इसका चुना पार्टी बन गई आई डोस्तों तो हमारा आज का टोपी यहां पर थोड़ा समापत हुआ थोड़ा वीडियो खत्म करने से पहले में आपको थोड़ा सके बारे में बताता हूँ नेसल पार्टी बनने के लिए क्या क्या सर्थे होती है तीन सर्थेस की में हैं तो दोस्तों को तीन सर्थे है यह पार्टी शूट बिन 2% of seats in the loggh sabhah from at least 3 different states किसी भी पार्टी को 2% seat लोगसाभा में होनी चाहिए एट लिस्ट तीन डिप्रेंट स्टेट से दो परसेंट सीट लोगसभा में होनी चाहिए तब उस पार्टी को ने एसल पार्टी के दर्जा मिल सकता है दूसरी कंडिशन है अगली वीडियो में आपके साथ अपना प्यारी से तरह अबनाए रखिए वीडियो को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए चैनल को तब तब चलते हम अगली वीडियो मिलेंगे जया भारत